नमस्कार, अन्नपूर्णा आपकी रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ Khandvi, जिसके लिए मैंने लिया है बेसन, दही, हल्दी, नमक, धनिया, नारियल बुरादा, तिल वाइट, राई, करी पत्ते, हरी मिर्च। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है, वह बहुत जल्दी बन जाती है, अच्छा नाश्ता है। मैंने एक बर्तन लिया जिसमें मैंने ऐड किया है बेसन, दही। मैंने जितना बेसन लिया था उतना ही मैंने दही ऐड किया है। इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर कलर के लिए, नमक स्वाद अनुसार। कर लेती हूँ अच्छे से मिक्स। इसमें लम्स नहीं आने चाहिए। अच्छे से इसको मिक्स करना है ताकि इसमें एक भी गांठें ना रहे। मैंने बना लिया इसका एक घोल। इसमें मैं ऐड कर देती हूँ पानी। जिस कटोरी से मैंने बेसन नापा था उसी से मैं पानी ऐड कर रही हूँ। मैंने एक बर्तन लिया है, इसमें मैं ऐड कर देती हूँ बेसन वाला घोल। गैस की फ्लेम फुल है। इस तरह से पलटे से हिलाते हुए Khandvi के लिए हमें बैटर तैयार करना है। इसको बीच में रोकना नहीं है, इस तरह से हिलाते जाइए जैसे हम लोग कड्डी बनाते हैं उस तरह से। बैटर जो है वो देखिए गाढ़ा होने लग गया है। इसी तरह से आप हिलाते हुए इसको बनाना है। पाँच से सात मिनट का टाइम लगता है। देखिए इस तरह से ये गाढ़ा हो चुका है। बस हमें इतना ही इसको गाढ़ा करना है। गैस की फ्लेम ऑफ, इसको नीचे उतार लेती हूँ। मैंने एक थाली ली है, उसको मैंने उल्टा रख दिया है। इस पर मैं वो बेसन वाला जो बैटर है वो डाल देती हूँ। इस तरह से आपको डालना है। मैंने बर्तन पे न कोई तेल या घी नहीं लगाया है। पलटे से आप इस तरह से जो आपका बैटर है वो डाल दीजिए। फिर पलटे से इस तरह से उसको फैलाना है। ये बहुत ही इजीली फैल जाता है। आप इस तरह से बनाइए, खाने में इतना टेस्टी लगता है, एक अलग और न्यू नाश्ता है। मैंने पूरी थाली पे इसको फैला लिया है। एक पैन लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है तेल। तेल जो है वो गर्म हो चुका है। इसमें मैं डाल देती हूँ राई। आप सरसों का यूज भी कर सकते हैं। करी पत्ते सात से आठ।
तिल तिल जो है वो हेल्थ के लिए भी अच्छे होते हैं और इसका जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा आता है। आप इस तरह से बनाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही खाने में अच्छा लगता है। हरी मिर्च जिनको मैंने लंबी लंबी काट ली है, ये जो बैटर है उस पर मैं नाइफ़ की सहायता से इस तरह से कट लगा लेती हूँ। सीधे सीधे इस तरह से मैं पूरे बैटर पे कट लगा देती हूँ। धनिया, नारियल का बुरादा, जो कट लगाया था उसको आप इस तरह से हाथों से फोल्ड कीजिए। ये बड़ी आसानी से इस तरह से फोल्ड हो जाते हैं। कोई भी आपके घर में गेस्ट आए, आप इस तरह से नाश्ता बना के दीजिए। नया नाश्ता है, खाने में भी हेल्दी है। अभी कोरोना काल चल रहा है तो वैसे भी हम बाहर का कुछ ला के नहीं खा सकते। आप घर में अपने लिए, अपने बच्चों के लिए भी इस तरह से बना सकते हैं। आप बनाइए नाश्ता, बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही अच्छा है। देखिए, मैंने सारी Khandvi तैयार कर ली है, बन चुकी है Khandvi तैयार। जो मैंने तड़का बनाया था वो मैं इस पर ऐड कर देती हूँ। आप बनाइए इस तरह से, खाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.